अब देख रहे हैं यादी, तरुक पिकल किस्सा, मैं है इनॉप दैनियल्स गुडी सरवाई, केरसी लॉर्ड, सुमित मित्रा, विस्ताप बलसारा, धीरज, सूरज साथे, हुम्मी मुलन, रेवाचंद, के भारत, कंकन दास गुपता ये वो तमाम फनकारों के नाम है, जिनका नाम हिंदी सिनेमा में अकॉर्डियन के साथ जुड़ा हुआ है लेकिन इनी फनकारों में एक नाम ऐसा भी है, जो के अकॉर्डियन का सिनोनिम है, यानि अकॉर्डियन का दूसरा नाम अपने दोर के जाने माने पियानिस्ट, अकॉर्डियनिस्ट, म्यूजिक कम्पोजर और शानदार म्यूजिक अरेंजर जिन्होंने एसडी बर्मन, नौशाद, सी रामचंदर, ओपी नईयर, मदन मोहन, खयाम, सलिल चौधरी, वसंत देशाई, एंदत्ता और शंकर जै किशन के साथ अकॉर्डियन और प्यानो गुजाया है जनाब इनौक डैनियल साहब यूट्यूब की दुनिया में आपका स्वागत है, खैर मखदम है, वेल्कम सर सर आने वाली 16 एपरिल को आप 89 बरस के हो जाएंगे सबसे पहले ही बताइए कि आपकी हेल्थ का, आपकी सेहत का राज क्या है यह प्रमाशोर परोसा मेरी जो जो, He has taken care of me, I should say और जिए लाय पूर फेदिन जाएंगे और जितने दिन भी मैं रहूंगा तो उनके बज़िस से ही रहूंगा और में यही पास्ना है कि उनकी इच्छा से मैं उनका पूरा काम पूरे कुरू डैरी साहब आपके जरीए हम रफी साहब की यादें ताजा करना चाहते हैं सबसे पहले यह बताईए कि रफी साहब से मिलने से पहले क्या राय थी आपकी और उनसे मिलने के बाद क्या फरकाया आपकी राय में आपके ओपिनियन में मैं जब प्यानु सिख्था था स्कूल में राज़ जब लेट 40s and 50s बिगिनिग तो तब से मेरे कुप मेरे दिमाख में रफी साब के खाने थे और सबसे बेटर फांग जो आज तक मुझे अच्छा लगा वह इस तो है ने नाद धर चुपी वाजी वाब प्रणू भाल में रखाएब चाहिए और प्यानु के इतना अच्छा मुझे लग्ता थो वजाने के लिए लिए तर्फिल्य मुजिक अशुट्स पुड़ स्यूट्स उट़् स्टेशंगर तक मुझे तो ने कॉच्छ पर टूटिक्टिक्यूर स्चॉप। सर रफी सहब से आपकी पहली मुलाकात कब और कहां हुई थी और उस मुलाकात में आपने क्या अबज़र्फ किया, क्या मैसूस किया था? मेरे पहली मुलाकाट स्रीरम चंडरा के साथ उनके साथ तो रफी साहब के साथ आपके रिलेशन्स क्या बस आर्टिस्ट लेवल के थे यानि क्या सिर्फ प्रॉफेशनल रिलेशन्स थे या आप उन्हें नजदिक से भी जानते थे सर रफी साहब के साथ आपने कितने स्टेज शोज किये होंगे और उन शोज में आपके दिल के करीब सबसे यादगार शो कौन सा रहा और उसकी कैसी यादे हैं आपके साथ? सिर्फर के साहब शोजमी जानते रहा हैं आपके सांट आपके साथिए तो यह कहां हुआ था शो सर यह देली में हुआ था राइट फिर 1966 का वो तारिखी शो इस्टारिक शो जिसे कहते हैं जिसमें बजी लॉट सहाब दिलिपनायक साहब ऐसे सब आपके साथ थे इसमें तो यह भी सुनाय के बजी लॉट सहाब को आप ही नहीं कन्विंस किया था कि जूए मेरे साथ चलो करके क्वेस्टन दिज उड़ो तो आये थे साथ में जी कैसा रहा वो शो और कैसी यादें उस शो की बहुत साथ था को वों बहुत मजा का ता यह कंपें आई नहीं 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 गي गालें जाने में इस किसी बात के गभी नहीं आखी ती यह अज़ परफेक्ट अज़ूटी अपने हिंदी सिनिमा संगीट का वह दॉर देखा है के आज बड़े से बड़ा मुजिशिन भी आपके सामने बॉना नज़र आता है यह बताइए कि उस दौर के संगीट में और आज के संगीट में आप क्या फर्ख मैसुस करते हैं संगीट में अज़ नहीं कुर लाँ, बड़ा २हीं है कि अ बड़ कुरिये जो शज़े झालूम नहीं है कि अथिमें ज़च को नो होता है, मुज़िक का, अच्छा है और भुरा है, तिधेर वोह होता है जो उडिनरी पोस्टन अना फुट अज़ों जो संगित को बिल कुल खिकाने, जो अच्छा को पॉजिशन हो जाके बढ़ जाता है कैसे बच्छाइब, that is the power in music if that music is general वो सबजने वाला नहीं भी होगा, तो भी उसको अच्छा लेगे उसको बार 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 ने को अच्छा लेगे अच्छा ये बात आजके संगेत में हाइकन बिल्कुल रही है बिल्कुल सही, बिल्कुल सही अच्छा बुजनों जिनों में जिसके लिए संगेत बंदा साथ I'll say the producer and the director even they used to get involved in me today it is not so today it has become online watch system the director will tell the music composer on thirtieth is my shooting so keep the tracks ready by ten but track track बनने के time में बाजिक भी नहीं होलगी they may not come it is left to the music composer so सका अपने अपने इसाँ से कुछ कर लेते whether it is going to suit the film or not nobody thinks पहले जमाने में बहुत कैसूर रहते थे the director used to tell the composer कि तुमने क्या बनाया कि मेरा स्कीन को है वो रोड़ साइड ते है और दुपर का तीन बजे का टाई में अपने को तरा आगिया उसकिया like that they knew something about music but to tell who is telling anything nobody because music is not one to them जी मैं समझ रहा हूँ आपने कहा था कि उस दौर का संगीज जो था मा के हाथ की रोटी गदर और समर्दाज लोग भी बढ़ाते थे ना उसे को उनको अपने प्रेस्टिज करां रखना था लोग क्या बोलेंगे मैंने कंपोज किया और ऐसा गाना नहीं वो अपने इस सब से पराबर करते थे करेक्ट दैनी साब हमारे देखने और सुनने वाले ये जानना चाहेंगे एक लेमेन एक जानना चाहेगा कि एक पर्टिक्लर गीत कैसे बनता है उसके पीछे क्या तईयारी होती है कितने मुजिशन्स लगाये जाते हैं क्या-क्या ध्यान रखा जाता है यू बिंग अब मुजिक अरेंजर मैं आप से ये सवाल करता हूँ कि किस तरह से एक गीप बनता है इस तरह से स्पेशली फॉर फिल्म जब अरेंजर को गाने का नोटेशन बिल जाता है उसको बताया जाता है कि इंट्रोड़क्री पीस से उस आप से उना को ंप सी यष्टेशन करते है कि रिव क्यानी का गा सीचुएशन कैने है ड्स दी नहीं जा पंऌ फिपरत कर इंट्रोड़क्र अभते है तर इसे अरफोट बिल्स तरह स्ट्रोड़क्र का एगा को था श्ट्रोड़क्र जा भननता तो इसमें उसमें बीच में कब तो सिर्फिया जाता है। इंटरूट बीसे। और अगर इंटरूट बीसे। इंटरूएशन विच इंस्टुमेंट विज जस्टिफ़ाइड देशी। सब्जेंदाब। अगर विलेज का सीने और वहाँ पे आप पियानों का पीज बता देए। इंटरूट बीसे। उनके कल्चर के इसाब से जो इंस्टुमेंट वहाँ पे बजेंगें उसी टाइप का साउंड होना चाहिए। तो तो बाकिंग करें परोग्व फिर आप ये कैसे दिसाइड करते हैं कि यहां फ़ला जगा पर सन्तूर के पीस आने चाहिए। यहां पर ये स्ट्रोक्स का ऐसे पीस होना चाहिए। ये कैसे डिसाइड होता है। इसलिद्स नवर्ट पर प्रजिदूर्ध की। तो कभी बुल्बुलतारं यूज करते, कभी मैंटोजिन यूज करते, कभी संतोर यूज करते, समझ गया है, और फिर यह कैसे डिसाइड होता है, यू den फिक वाइल करते,िसमें वाइलनस इदने लगे उतने हाेंगे ये इतने तबले बजेंगे समय, ये बिसिकली आप यही कहना चाहरे हैं कि एक गीत का फिल क्या है, उसके हिसाप से साउड रखा जाता है, इसमेंटा? प्रवाली स्टड़ोशकारे इस का इस अजर प्रप्राइ टर्वा कंट अप्रवाबिण संटीज। च्रवाइज वेफ प्रवाइजारी इसने लेविटेशना फैयली टॉबधिती प्रवाइज़। आफ यह सहाथ सूर्वें एक सूर्व बजाव में ते बुसरे सूर का एक एक वाइबरेशन निकलता है बिलकुल अब जब अधिए आफ रहा वाव वाव क्या बात है तो अधिनी हारेक मुजिक में होती है कहा अच्छी लगेगी यह एपंड्स अन भी सीट तो आपने स्टेज शोज और रिकॉर्डिंग रूम्स में रफी सहाब के साथ बजाया है अपने साथ को तो यह बताईए कि रफी सहाब कहां कमफर्टिबल ज्यादा होते थे पर रिकॉर्डिंग रूम में तो स्टेज पे ज्यादा मज़ा आता है तो आपका बजाया हुआ और रफी सहाब का गाया हुआ वो कौन सा गीत है जो आपके दिल के बहुत करीब है और क्यों मैं आपको याद दिलाओंगा सर गाने आपको मैं सब याद दिलाओंगा जैसे के लविन टोकियो से आपने स्टार्ट किया लविन टोकियो से तो उसमें लविन टोकियो में आपका फेवरिट गीत कौन सा था उसमें सारे accordion के pieces आप की थे वाँ वाँ क्या जबरदस्त है वो ऐसा लग रहा था जैसे कि डूएट है वो रफी साथ ये तो accordion की बात हुई मैं ये भी जानता हूं और सारी दुनिया जानती है कि आप पियानों भी बहुत अच्छा बजाते हैं वो कौन से अज़नली मुझा बजाता था था ये जब डिसाइड किया कि मुजब प्रोफेशन करना ही अपना तो मैं आई उसको बें पूरा वाँ मने बंबे गया डिसाइड जब किया 55 युटिवड नाइटिम 55 तो बंबे शिफ्ट किया उसके पहले कि अपने पास पोटेबल इस्ट्रुमेंट होना चाहिए, तुकि अर जगा प्यानों मिले गाने, और कॉम्बे जब कहा तब देखा, सब स्टूडियों में प्यानों में प्यानों में अगर अकॉर्डियन होने से, मेरे मुझे काम बहुत जल्दी बिलने लगे, तुकि अकॉर लेकि नहीं मिलते थे, उस्टाइब गुडिस दूसरों के रिकाउडिक में बिजी, तब हमें चाहस मिलने लगे, लोगों को पता जला हम भी बजाते हैं, तो इस तरह के से कम शुरू कह जाता है, तो वो कॉन से गीत है, जिसमें आपने प्यानों बजाया, जो बड़े नु तुम अपना रंजो गम अपनी तुम अपना रंजो गम उसमें प्यानों आपका पजाया है, तुम प्यानों आपका पजाया है, तुम प्यानों आपका पजाया है, वाह, वाह, क्या बात, क्या बात है, अच्छा सर यह वताईए, रफी सहाब की टोनल कॉलिटी के बारे में आप क्या कहेंगे? उनकी वोइस की कॉलिटी जो है उसके बारे माँ के एक ट्रेश्च के लाँ था एक अना सब्ते बुटी जो है तो इनकी परस। अश्च के लिचाश्च की की विजए के विए प्रशच कीवाराइटी है? तो उनकी परस्नालिटी में अबसे जादा खुबसूरत बात अप को क्या लगती थी? अदर दिन्ट वोइस? सब यह जो शोज होते थे आपके उसमें ऐसा कभी होता होगा कि बजाते बजाते कोई प्लेयर जो है कोई आटिस्ट आफ की चला गया आफ रिदम हो गया ऐसे में रफी साहब के रिएक्शन क्या होते थे कुछ बोलते नहीं थे नहीं जो जाते थे तो उसमें अट-दस मुजिशन मैग्जिमम पर में सिलेक्टेड होते थे तो विस्टेक करने वाले नहीं रहते थे थे होगी है सर रफी सहब को भारत रतन अवार्ड नहीं दिया गया अभी तक आपकी क्या राय है इस बारे में तो आपको नहीं लगता कि उनको दे देना चाहिए अब आवाड यह आपके बजाए हुए एकॉर्डियन पीसेस में आपके दिल के करीब सबसे ज़्यादा कौन सा पीस है छी जादा जादा जै यहीं आपका फेवरॉरीट। पॉपडूर तो हमको सब पता है papier mu ranора मैंने कहीं सुना था कि si rahman chandra sahab ने भी अपने शौ में आपसे कहा कि बहले आप instrumental स्टार्ट करें और सोhanei राथ बजाएं इसा कुछ हुआ था? इन सब के साथ आपने लटा जी के साथ आपने लाइफ शोगे हैं इन तमाम फनकारों में और रफी साहब में क्या डिफरेंस नजर आया आपको? क्या क्या है रफी साहब में अभानलाया अनी क्या है? व किसी यादे हैं, सरु? If the Royal Albert Hall I had performed moody with Latar जी Yes, I know How was that feeling that first time...? When the Grand Hall, you feel proud when you go there and perform... you feel proud You can use all the very class capacity sound system, everything, perfect, nothing to complain about. Very nice place. So what are your memories of Royal Albert Hall, sir? Memories are the same, that I got lots of friends after that show from London. Lots of friends. When Sheple, East Africa, 23-year-old, how do you remember this year, sir? In the beginning of the year, I started to make it. I mean, I was 57, first two, East Africa. When I was there, I was 25 shows. But that time Talat used to act in movies also. So he had to return after a certain time. And Sheple, myself and C.H.A. Chattano was with us. So we remaining three artists, we continued and we did 40 shows there. Wow, wow. 40 shows. Wow. This is fantastic. Yes. Sir, this is the song of Ravie Shankar Sharma, Ravie Shankar Sharma's song. What did you sing with a accordion? No, I don't think so. Okay, the song of Chitra Gupta's song is the song of the people of the world. No, I don't think so. Why did you feel scared of your eyes? Actually, I have no words. I remember my memories. But you remember everything you sing with the song of Shankar Sharma's composition. Especially however, the song is on the way. It's probably your records. I remember the song of Shankar Sharma's song of Kishan. Like? And after the song of Shankar Sharma's sing any song of your songs. After that, Shankar Sharma's song of Sarkar, he does not sing the song. He did all the songs I did. As he did. जलते हैं जिसके लिए बेकरार करके हमें यू न जाईए या फर यह सब आपी की पीसिस बजाए हुए हैं रैट एस्टी बर्मन साहब के साथ आपने कितनी फिल्मों में किया होगा उनके साथ चादा लगी है अच्छा ये ये जो गीप था बेकरार करके हमें यू न जाईए क्या तैयारी की थी आपने इसकी उसमें बजाए है साब नहीं आदे हुए है जी और बहुत खुबसूरत पीसिस थे वो इसमें कोई शक्री नहीं आपने इतने सारे म्यूजिक डेक्टर्स के लिए काम किया जै से नयर साहब होगे, सलील चौधरी, खयाम साहब, वसन देशाई, नौशाद साहब, मदन मोहन साहब, सी रामचंदर जी इन सब में आपके फेवरिट कौन थे? मुश्किल सवाल है मैं जानता हूँ, लेकिं फिर भी आपको बताना होगा अच्छा, सीखने बहुत कुछ मिला तोगेदर अच्छा के साहब, रामचंदर गारिक मुशिचंस के साहब, वेरी क्लोस अच्छा कॉटेक्टे इस तो बिजिद लिए और बच्छे क्या करते हैं, बुन सिकता है, कौन क्या करते हैं, सब के ऐस अभी आपके बारे इन का थान रहा एंशा था थाजिए, सब के र कभी ऐसा हुआ कि आप उनके घर गए या वो आपके घर आए अच्छा जब रियरसल के लिए जाते थे तो कैसा ट्रीट करते थे रफीज आप घर पर तो कुछ याद करने की कोशिच किए कि रियरसल के दौरान क्या कुछ होता था अच्छा मैं समझ गया ठीक ठीक से